अच्छा, गदर में तो गदर मचा दिया, नफीसा में अब गदर मचाने वाले हैं।
जी, नफीसा भी गदर मचाएगी। हमारी सबकी यही इच्छा रहेगी कि नफीसा सबके दिलों को छू जाए। ये रियल स्टोरी सब तक पहुंचनी चाहिए, बिहार में स्पेशली सब तक पहुंचनी चाहिए। बिहार में पहली बार आया तो पहली बार बिहार आया तो जो सुना था कुछ अलग ही सुना था, लेकिन यहाँ आके जो देखा, यहाँ के लोग, यहाँ का डेवलपमेंट, सिटी बहुत, स्टेट बहुत अच्छी है।
पहली बार बिहार आए।
मुजफ्फरपुर आया, पटना आया, बहुत अच्छा लगा,
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं live cities को। मेरा नाम शेख है। Gadar 2 में गदर मचाने वाले Najeeb Khan के बेटे अमन हमारे साथ हैं और इन्होंने उस फिल्म में भी सेकंड DOP का काम किया है। क्या कहेंगे, कितनी खुशी थी गदर में आपने गदर मचाया था?
बहुत खुशी हुई। इतना कभी सोचा नहीं था कि इतनी बड़ी हिट हो जाएगी एंड इतनी बड़ी हिट पिक्चर का एक पार्ट होना हमें बहुत अच्छा लगा।
फिल्म में तो गदर मचा दिया पूरे,
बहुत गदर मचा दिया, हर जगह गदर मचा दिया।
बाप बेटों ने भी गदर मचा दिया, कैमरा के पीछे से
<laughs> जी जी जी। <clears throat> पीछे से बहुत बहुत गदर मचाई, बहुत अच्छा लगा शूट करके।
गदर मचा दिया।
बहुत डिफ़िकल्ट था शूट करना एज ए DOP, बहुत चैलेंजिंग था, बहुत गर्मी में शूट करते थे, बट जो एंड प्रोडक्ट आया इतनी मेहनत का, वो एंड प्रोडक्ट देख के बहुत अच्छा लगा और जो रिस्पॉन्स है ऑडियंस का वो देख के बहुत अच्छा लगा।
पिता के साथ काम करने को मिला। नहीं, पिता के साथ काम करना।
पिताजी के साथ काम करने का ऐसे लोगों को लगता है बहुत लग्जरी का जॉब होगा, लेकिन वो जिस तरीके से टेस्ट लेते हैं आपका, वो बहुत डिफ़िकल्ट होता है।
आज तो बिहार आए हैं और नफीसा की शूटिंग खत्म हो गई है। नफीसा में भी आपने कैमरे के पीछे से अहम किरदार निभाया है, क्या कहेंगे
बहुत अच्छा लगा कुमार नीरज सर के साथ काम करके। नफीसा की जो स्टोरी है, जो रियल स्टोरी है, उसके बारे में सुन के ही फर्स्ट टाइम जब हमने सुना था तो हमने सोचा कि इसके ऊपर कुछ बनना चाहिए, कोई पिक्चर बननी चाहिए, शो बनना चाहिए। और जब भी सर ने बताया कि ऐसा ऐसा एक्चुअल में हुआ है, तो पहले पहले बार ही हमने सोच लिया कि नहीं, इसमें तो काम करना ही चाहिए।
बिहार को लेकर, क्या कहेंगे?
बिहार में पहली बार आया तो पहली बार बिहार आया तो जो सुना था कुछ अलग ही सुना था, लेकिन यहाँ आके जो देखा, यहाँ के लोग, यहाँ का डेवलपमेंट, सिटी बहुत, स्टेट बहुत अच्छी है।
पहली बार बिहार आए,
मुजफ्फरपुर आया, पटना आया, बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी हुई।
बहुत खुशी हो रही है।
लोग भी बहुत अच्छे हैं यहाँ के।
अच्छा, गदर में तो गदर मचा दिया, नफीसा में अब गदर मचाने वाले हैं।
जी, नफीसा भी गदर मचाएगी। हमारी सबकी यही इच्छा रहेगी कि नफीसा सबके दिलों को छू जाए। ये रियल स्टोरी सब तक पहुंचनी चाहिए, बिहार में स्पेशली सब तक पहुंचनी चाहिए और सबको अच्छी ही लगेगी स्टोरी।
युवाओं को लेकर क्या कहेंगे? जैसे कोई पिता कोई चीज़ करता है तो बेटा दूसरी चीज़ करना चाहता है, लेकिन आपने अपने पिता को ही रोल मॉडल मान लिया। और
जी, उनके जैसा बनना तो है, लेकिन जैसे टाइम के साथ चीज़ें बदलती है तो फिल्म भी बहुत बदल रही है, नए नए तरीके हो रहे हैं शूट करने के, अलग अलग टाइप की मूवीज़ आ रही है, तो उनको देख के उनके जैसा बनने की कोशिश करते करते अपना एक मॉडर्न और यंग टच चीज़ों को देना मैं चाहूँगा।
आपने सुना कि क्या कुछ कहा है, Najeeb Khan के बेटे हैं और Gadar 2 में गदर मचाया था और अब बिहार में पहली बार आए हैं और बिहार को लेकर काफ़ी सारी बातों को कहा है। तो बने रहिए live cities के साथ।